अनुछी 370 और 351 का कलंक मिटाने के साथ ही भारतिय जन्ता पार्टी ने जमो कस्मीर में बिधानसवा चुनाओं की प्रती अपनी प्रतिबदता प्रकड़ की थी और अब जमो कस्मीर में बिधानसवा चुनाओं की तिथियां घोसित हो चुकी है यह चुनाओं ना केवल जमो कस्मीर की लोगों बलकि लोकतंत्र में आस्था रखने वाले हर भारतिये के लिए अत्यन्त महत्वपूर्ण है दुनिया भर की निगाह आज सोर लगी भी है ऐसे महत्वपूर्ण चुनाओं में इंडी गड़बंदन की जो नित्रत्व कर रही है कॉंग्रेस ने अबदुला एंड संस फेमली प्रैविट लिम्टेट की नेशनल कॉंफरेंस के साथ गड़बंदन करके फिर से अपने राष्ट विरोधी मनसूबों को देश के सामने रख दिया है हाली में नेशनल कॉंफरेंस ने अपना मिनिफेस्टो जारी किया है इस में एक ऐसे बिंदो हैं जो भारत की एकता भारत की अखंडता और रास्तिय सुरक्षा के परती पुरे देश को आसंकित करती है कॉंग्रेस और नेशनल कॉंफरेंस का ये गड़बंदन रास्तिय सुरक्षा को ले करके एनेक बड़े सवाल खड़ा करता है और भारतिय समिधान के प्रती सच्ची सरधा और निष्ठा रखने वाले हर ब्यक्ति को चिंतित भी करती है मैं कॉंग्रेस के नेता सी राहुल गांधी से पूछना चाता हूँ कि क्या कॉंग्रेस नेशनल कॉंफेंस के जमो कस्मीर में फिर से अलग जंडे की घोशना का समर्थन करती है क्या राहुल गांधी और कॉंग्रेस पार्टी धारा तिनसो सत्तर और आर्टिकिल थर्टी फाइव ये को वापस लहा कर जमो कस्मीर को फिर से असान्ती और आतंगबाद के युग में धाकेलने के जमो कस्मीर नेशनल कॉंफेंस के घोशना का समर्थन करती है क्या कॉंग्रेस जमो कस्मीर के युवाओं के बदले पाकिस्तान के साथ वारता करके फिर से अलगाबादी ताक्तों का समर्थन करती है क्या कॉंग्रेस पार्टी और राहूल गांधी पाकिस्तान के साथ एलो सी ट्रेड शुरू करने के नेशनल कॉंफेंस के निर्णे से फिर से बार्डर पार से आतंगबाद और उसके एको सिस्टम को पोशन करने का समर्थन करती है क्या कॉंग्रेस आतंगबाद और पत्थर बाजी की घटनाओं में सामिल उन उपद्रबियों के परिजनों को फिर से सरकारी नौकरी में बहाल करके आतंगबाद दसदगर्दी और बंद के दोर को फिर से लाने का समर्थन करती है इस गड़बंदन से कॉंग्रेस का आरक्षन बिरोधी चेरा भी देश के सामने आया है क्या कॉंग्रेस दलितों गुजरों बकरवाल और पहड़ियों के आरक्षन को समाप्त कर फिर से उनके साथ अन्याई करने के लिए जमो कस्मीर नेशनल कॉंफरेंस के वाइदे का समर्थन करती है क्या कॉंग्रेस साती है कि संक्राचारे परवत तक्तिय सुलेमान और हरिपरवत कोहे मारन के नाम से जाने जाएं क्या कॉंग्रेस जमो कस्मीर के अर्थ विवस्ता को एक बार फिर से भष्टाचार की आग में जोंक कर पाकिस्तान समर्थित गिने चुने परिवारों के हातों में सौपने का समर्थन करती है क्या कॉंग्रेस पार्टी जमो कस्मीर नेशनल कॉंफरेंस के जमो और घाटी के बीच भेदभाव की राजनीती का समर्थन करती है क्या कॉंग्रेस और राहुल गांधी कस्मीर को आठोनोमी देने की जमू कस्मीर नेशनल कॉंफरेंस की विभाजन कारी नीतियों का समर्थन करती है आजादी के बाद जमू कस्मीर के लोगों के ये कथित स्वयंभू भागय विदाता बन पैठे नेताओं को गुम रहा कर नौजवानों को अलगाबादी साजिस का मोहरा जिन लोगों ने बनाया था उनके हातों में पत्थर और एके 47 इन लोगों ने पकड़ाई थी आज आदने प्रधान मंत्री जी के नित्रत्तों में जब जमू कस्मीर के नौजवानों के हातों में और उन्हें स्किल्ड डिबलमेंट के साथ जोड़ करके उन्हें रोजगार उपलब्द कराया जा रहा है नौजवानों को गुमरहा करने वालों के लिए अब जमू कस्मीर में कोई जगए नहीं है यह सब जानते वे जो सपना सर्दे अटल जी ने देखा था जमू कस्मीर के लिए इंसानियत जमूरियत और कस्मीरियत का उन मुल्यों और उन सिद्दान्तों के आज निकले प्रधान मंतरी मोदी जी ने उन सपनों को साकार करके दिखाया है जमू कस्मीर को जागीर समझने वाले पाकिस्तान प्रस्त ठेगेदार और वहां की कथित लीडर्शिप ने कभी सोचा नहीं कि नफरत की फसल काटने वाली उनकी सियासी जमीन सदा के लिए बंजड़ हो चुकी है कोई ऐसी सरकार भी आएगी जो अनुशे 370 को समाप्त करेगी यह इन लोगों को आज हजम नहीं हो रहा है अनुशे 370 की समाप्ते के बाद जम्मू कस्मीर की आवो हवा बदल चुकी है मुद्दे बदल चुके हैं आतंगबाद और अलगाबाद का मुद्दा चिनाव की धारा में सदाव के लिए विलीन हो चुका है अब वहाँ बिकास, रोजगार और पैचान की बात हो रही है तो सभाई ग्रूप से वोट के इन सौधागरों को कैसे अच्छा लग सकता है और कॉंग्रेस का यह दुरभी संदी कॉंग्रेस से इन प्रस्नों को पोच्छने के लिए हमें मजबूर करता है और इसलिए मैं कॉंग्रेस के नेता से राहूल गांदी से पोच्छना चाहूँगा कि वहाँ देश के सामने इन प्रस्नों का जबाब दें तो अभी अभी मुख्यमंत्री होगी अधितनात को आप लाइब सुन रहे थे और सीधे सीधे हाँ पर राहूल गांदी पर निशाना साधिते हुए नजर आए और कॉंग्रेस को निशाने पर लिया कॉंग्रेस को राष्ट्र विरोधी बताया गया